मेरे प्यारे साथियों आज की सेसन में आप सभी का स्वागत है आज हम आपको बताने वाले हैं जो ITI की डिगरी की या डिपलोमा वाली की जो ट्रेनिंग होती है चाए वो BHEL हो चाए वो Indian Oil हो रेलवे हो कोई भी भेटरी हो तो उसमें जो हमारा Apprentice का पेपर होता है तो उसमे हमें जो documents की जरूरत पढ़ती है और documents क्या क्या जरूरत पढ़ेगी और इसका Apprentice का जो joining का form है वो कैसे भरेंगे तो जो मैंने थमनेल में 4-5 points बताए थे उन 4-5 points पर हम focus करेंगे और एक एक करके आपको बताएंगी तो मैं सबसे पहले जो मेरा point था वो यह था कि जो हमारा training के लिए जो paper होता है तो उसका result जो आता है वो result कितने समय में आ जाता है जैसे कि BHEL का आज paper हुआ है training का साच चन्वरी को तो इसका कितने समय में result आए गया या और किसी exam को आपने दिया है तो result कितने समय में आएगा तो मैं आपको बता दूँ जो किसी भी training का result होता है वो एक बीक से लेकर दो तीन बीक के अंदर में आ जाता है आप दुवारा सुन लीजीए या तो एक बीक या हाइस्ट दो तीन बीक यानि हम कहें कि साथ दिन से लेकर 21 दिन के बीच में आपका result आ जाएगा तो आपका एक डाउट एक लिए मैंने कर दिया है कि appendix का result आपका 7 दिन से लेके 21 दिन के बीच में आ जाएगा अब दूसरा अपना doubt ये था training का कि इसमें जो merit कैसे बनती है तो दोस्तों इसमें क्या होता है कि पहले तो अभी sort list किया गया था exam के लिए जब हमारा exam हो जाता है तो इसके बाद हमारा जितने बच्चे होते हैं उनी उतने ही बच्चों को sort list किया जाता है इसमें ज़ादा बच्चे नहीं लिये जाते हैं क्यांकि document verification में ज़ादा बच्चे बाहर नहीं होते हैं या कोई interview वगएरा ऐसा होता नहीं है, इसलिए ज़िए किसी सहस्थान में 100 जगये है, तो 100 में से 100 ही बच्चों को उसमें short list किया जाएगा, अब किन बच्चों को short list किया जाएगा, तो मैं आपको बता दू, written exam में जिसके ज़्यादा number होंगे, उसी को shortlist किया जाएगा इसमें कोई 10th या 12th या आपका education का कोई भी number इसमें include नहीं किया जाएगा क्यों नहीं किया जाएगा क्योंकि जब हमने exam के लिए या किसी भी कारखानी ने exam के लिए जब shortlist किया गया तो उसमें percentage based पर उसने shortlist किया जैसे मैं example के तोर पर कहूं कि भोपाल भी एचेल ने जब हम भरवाए थे तो आपकी 10th की percentage की आधार पर या ITI या डिपलोमा या डिगरी की percentage की आधार पर ही आपको exam के लिए shortlist किया सारे बच्चों का exam नहीं कराया है कुछ बच्चों को shortlist करके कुछी बच्चों का exam कराया जाता है इसमें सारे बच्चों का exam नहीं कराया जाता है तो यदि आप shortlist हुए है exam के लिए तो वो आप 10th की percentage या ITI की percentage की आधार पर या डिपलोमा या डिगरी की percentage की आधार पर exam के लिए अब आपको joining के लिए जो sortlis किया जाएगा वो cable only exam के नंबर के आधार पर sortlist किया जाएगा तो merit आपकी बनेंगी exam जो आपने दिया है उसके नंबर के आधार पर इसके बाद आपको सीधे सीधे document verification होना है और आपको joining लेना है कोई भी इसमें interview और कोई भी vibe अगेरा नहीं होगा ना कोई आपका skill test होगा तो दूसरा doubt मैंने आपका clear किया तीसरा doubt मैं आपका clear करता हूँ कि इसमें हमें documents या papers जो है कौन-कौन से लेके जाना पड़ेंगे तो मैं आपको बता दूँ जो आपने form भरा था तो form भरा था तो आपने कौन-कौन से paper उसमें लगाए थे उसमें मैं कह दूँ जैसे 10th की math sheet लगाई थी तो हमें 10th की math sheet लेके जाना पड़ेगी आपने उसमें degree लगाया था आईट्या ही लगाया था या आपने diploma लगाया था तो उसकी math sheet आपको लेके जाना पड़ेगी इसके बाद आपने यदि आपने cash certificate लगाया था तो आपका अपना cash certificate अपने नाम का लेके जाना पड़ेगा इसके बाद आपने उसमें आय प्रमाणपत लगाया था पापा का पिता जी का आय प्रमाणपत लगता है अपना आय प्रमाणपत नहीं लगता है तो आय प्रमाणपत पिता जी की नाम का रहेगा कई बच्चों ने हमसे पूझा था कमेंट करके कि भाई आय प्रमाणपत किसका लगेगा तो भाई आय प्रमाणपत पापा का ही लगता है तो आ आपको जो भी आपने documents लगाए थे EWS वाले हैं तो आपको EWS certificate ले जाना पड़ेगा यह हमारा कहने का मतलब यह कि जब आपने form भरा था आपने जो documents लगाए थे वही documents आपको पूरे लेके जाना पड़ेगे इसके साथ साथ आपको अपना आधार कार्ट ले जाना पड़ेगा इसके बाद आपने जो form भरने के बाद जो print out निकला था दो slip में निकला हो या तीन slip में या एक slip में निकला हो आपको acknowledgement जो slip होती है वो लेके जाना पड़ेगी इसके बाद आप अभी exam का जब result आएगा तो उसमें जो आप short list होंगे तो उसमें paper निकलेगा shortlisted का वो paper भी किसी exam का तो वो एक paper निकलेगा उसका print out आपको लेके जाना है इसके बाद आपको form कैसे भरे है भी एचल की apprentice का joining form कैसे भरे है या किसी अन संस्थान में आप apprentice कर रहे है तो उसका joining form कैसे भरे है तो इसकी मैंने एक वीडियो आल्रडी अपने चैनल फिटर फाइटर पर बना रखी है तो एक playlist मैंने बना रखी है apprentice idea apprentice training तो उस playlist में आप जाना तो उसमें आपको जरूर मिल जाएगा कि apprentice training form कैसे भरे है तो उस वीडियो को आप देख लेना और उसकी link हम अपने इस वीडियो की description में add कर देंगे कि apprentice joining form कैसे भरे है तो वहां से आप देख लेना क्योंकि वीडियो कापी बड़ा है मैंने form भर भर के आपको दिखाया है कहां से कौन सा number लिखना है कैसे क्या करना है तो उस वीडियो को आप देख लेंगे तो आपका form भी भर जाएगा आपकी documents भी clear हो जाएंगे उसकी list मैंने बना रखी है और दोस्तों कोई भी दिक्कत हो मैं हमे में इतना network का problem था कि कोई बंदा बता नहीं पाता था पर आप लोगों के लिए हम लोग उपस्ते थें आपकी पूरी मदद करेंगे बस आपका channel fitter fighter आपके साथ बना रहेगा तो यदि आप नए हो तो चैनल को subscribe करें क्योंकि आपकी job जब लग जाएगी आप अभी apprentice में पह profit या फायदा होता रहेगा तो चैनल को जरू subscribe करें और इस वीडियो को ज्यादातर लोगों तक share करें आज की लिए इतना ही जय हिन जय भेल जय भारत